Hi hello everyone, this is Anil here and welcome back to my YouTube channel. I am back with a new video. तो आज मैं बात करूंगा nursing के बारे में। आपने अपनी होम कंट्री से प्लस टू पास किया है और आप यहाँ पे आना चाहते हैं australia में, nursing फील्ड में आना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो मैं आज आपको एक्सप्लेन करूंगा डिटेल में क्या आपके लिए कोर्स है, क्या उसका एंट्री रिक्वायरमेंट है, क्या उसका स्ट्रक्चर रहता है और कितना उसका फ़ी क्राइटेरिया है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि ये वीडियो आप एंड तक देखना, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। और स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें ताकि वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच पाए। सो let's start. तो आपके लिए यहाँ पे क्या है, बेसिकली दो ऑप्शंस हैं। अगर आपने nursing करना चाहते हैं australia में आके और आपने प्लस टू पास किया है इंडिया से, पाकिस्तान से, आप जहाँ से भी आ रहे हैं, तो बेसिकली आपके लिए क्या है, दो ऑप्शन होते हैं। First one is diploma of nursing and the second one is bachelor of nursing. तो आज मैं डिटेल में बात करूंगा Bachelor of Nursing के बारे में और नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा उसमें आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा डिप्लोमा ऑफ nursing के बारे में। तो आज अपने बात करते हैं सिर्फ Bachelor of Nursing के बारे में। तो बेसिकली क्या ये थ्री ईयर का कोर्स है Bachelor of Nursing। अपने इंडिया में ये फोर ईयर का होता है, बट यहाँ पे ये क्या है थ्री ईयर का कोर्स होता है। और इसका जो एंट्री रिक्वायरमेंट है वो सेवन ईच है। सेवन ईच के बिना आप कोई भी nursing कोर्स में इनरोल नहीं कर सकते। तो मेक श्योर कि जब भी आप ट्राई करो nursing के लिए तो आपका जो स्कोर है वो सेवन होना चाहिए, seven each in all modules, sixty five in PT and seven each in IELTS. Then मैं बात करता हूँ कि आपने साइंस से अपना प्लस टू किया है तो आप क्या, आपको इजीली एडमिशन मिल जाता है यहाँ पे Bachelor of Nursing में। अगर कोई स्टूडेंट है, art है या कॉमर्स से किसने किया है, वो अगर आना चाहता है Bachelor of Nursing में, तो कुछ universities ऐसी हैं जो नॉन बैकग्राउंड स्टूडेंट को क्या है एडमिशन देती है Bachelor of Nursing में। तो आप क्या है अप्लाई कर सकते हो, आप फाइंड आउट कर सकते हो, गूगल पे सर्च कर सकते हो। तो आप अगर इंटरेस्टेड हो nursing फील्ड में आने के लिए तो आप क्या है art वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, कॉमर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जो भी आपका नॉन बैकग्राउंड है। बस उसमें आपको क्या है प्लस टू आपका कंप्लीट होना चाहिए, then you can apply in Bachelor of Nursing. तो Bachelor of Nursing ये क्या है, थ्री ईयर का आपका स्ट्रक्चर होता है। uh, इसमें क्या है आपको वन ईयर के में uh, दो सेमेस्टर अटेंड करने होते हैं। uh, ये डिपेंड करता है यूनि टू यूनि। कुछ यूनिस में क्या है सेमेस्टर होते हैं और कुछ यूनि में क्या है ट्राइमेस्टर होते हैं। तो सेमेस्टर होता है वो बेसिकली क्या है सिक्स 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 मंथ्स के दो होते हैं। लाइक पहले सिक्स मंथ में एक semester and next six month में आपका क्या है सेकेंड वन। तो एक साल में आपको दो सेमेस्टर कराएंगे। और ट्राइमेस्टर में क्या होता है कि आपको वो तीन तीन बार स्टडी करवाते हैं वन ईयर में। तो लाइक स्टार्टिंग में एक, सेकंड, देन थर्ड वन। तो क्या है वो जो आपके दो सेमेस्टर थे वो क्या उन्होंने डिवाइड कर दिए तीन पार्ट्स में। तो आपको क्या है वो तीन बार स्टडी करवाते हैं एक साल में, तो उसको बोलते हैं ट्राइमेस्टर। तो सेमेस्टर और ट्राइमेस्टर वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे इनरोल करना चाहते हो। तो इसके मैं डिटेल में बताऊँ तो आपको क्या है, जब आप Bachelor of Nursing करते हो तो आपको क्या है ट्वेंटी फोर सब्जेक्ट्स कंप्लीट करने होते हैं इन द थ्री इयर्स। तीन ईयर में आपको क्या है वो चौबीस सब्जेक्ट है वो आपको पढ़ाते हैं। तो अगर आप mean four subjects in a semester, तो अगर आप सेमेस्टर कर रहे हो तो आपको क्या है फोर सब्जेक्ट पर सेमेस्टर डन करने होते हैं। अगर आप ट्राइमेस्टर कर रहे हो तो आप दो या तीन सब्जेक्ट में क्या है इनरोल कर सकते हो एक टाइम में, बट मिनिमम आपको क्या है दो सब्जेक्ट में इनरोल करना पड़ता है। वो डिपेंड करता है यूनी टू यूनी कि वो ट्राइमेस्टर प्रोवाइड करवाती है या नहीं करवाती। और एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूं कि इनटेक मोस्ट ऑफ दो यहाँ पे जो यूनीज़ हैं उनके इनटेक सिर्फ दो ही होते हैं। First one is Feb, last Feb या एंड मार्च, स्टार्टिंग मार्च होता है, और जो सेकंड वन है वो है जुलाई। तो यहाँ पे दो इनटेक अवेलेबल होते हैं nursing के, फेब एंड जुलाई। तो आप क्या है इन दोनों में अप्लाई कर सकते हो जो भी आपको सूटेबल लगता है। तो एंट्री रिक्वायरमेंट आपका सेवन इंच हो गया, थ्री ईयर का आपका ये क्या है कोर्स स्ट्रक्चर हो गया, तीन ईयर आपको क्या है स्टडी करना होता है। एंड जो नेक्स्ट वन मैं बात करूंगा फ़ी क्राइटेरिया कि Bachelor of Nursing का फ़ी क्राइटेरिया कितना होता है, कितना आपको पे करना पड़ता है। देखिए यहाँ पे universities के लेवल होते हैं लाइक लेवल वन, लेवल टू, जिनका हाई रैंक होता है वो लेवल वन में universities होती हैं और उनका क्या है जो वीज़ा रेशियो है वो हाई होता है इन कंपैरिजन टू अदर्स। तो अपने क्या जब ये फाइल डालते हैं तो अपने ट्राई करते हैं कि लेवल वन की यूनी में फ़ाइल पुट करें, तो उनका जो फ़ी क्राइटेरिया है वो थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होता है। तो मैं आपको आपका जो फ़ीस स्ट्रक्चर स्टार्ट होगा Bachelor of Nursing का वो fifteen thousand to twenty five thousand पर सेमेस्टर आपको क्या है पे करना पड़ता है। मतलब पंद्रह हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार ऑस्ट्रेलियन डॉलर आपको जो आपकी फ़ीस है वो पे करनी पड़ती है। वो डिपेंड करती है कौन सी यूनि की कितनी फ़ीस है। जो यूनिवर्सिटी हाई रैंक की, जिसका हाई रैंक होगा ऑब्वियसली उसकी फ़ीस ज़्यादा होगी, around twenty two, twenty three and twenty five तक मैक्सिमम आपकी फ़ीस है वो। जो मैंने ये फ़ीस बताई है वो एक सेमेस्टर की है। तो mean fifteen thousand to twenty five thousand, तो आप मान के चलिए फिफ्टीन थाउजेंड पे अगर आप पे करते हो तो almost more than seven lakh Indian rupees. तो सात से दस लाख के बीच बीच में आपको क्या है आपकी सिक्स मंथ की एक सेमेस्टर की फ़ी पे करनी होती है। जब भी आप फाइल पुट करते हो तो आपको वन सेमेस्टर का फ़ी है वो पे करना होता है। उसके बाद मैं बात करता हूँ स्कॉलरशिप की। तो स्कॉलरशिप काफ़ी universities देती हैं, काफ़ी universities नहीं देती। ऑलमोस्ट universities ऐसी हैं जो international students को क्या है उनको स्कॉलरशिप देती है उनके एकेडमिक के बिहाफ पे। आपका परसेंटेज देखते हैं उसके बिहाफ पे आपको क्या है स्कॉलरशिप देती हैं। बट ऑलमोस्ट जो universities हैं वो क्या है स्कॉलरशिप देती हैं। तो मिनिमम जो आपको मिलती है वो टेन परसेंट और मैक्सिमम आपको मिलती है ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो मुझे एक स्टूडेंट का मैसेज आया था कि कुछ यूनीज़ हैं वो फर्स्ट ईयर में दे रही हैं मतलब स्कॉलरशिप और सेकेंड ईयर में नहीं दे रही। तो ऐसा नहीं होता। जो universities मतलब आपको स्कॉलरशिप देगी तो वो क्या है अगर उन्होंने बोल दिया फिफ्टीन परसेंट तो वो आपको क्या है टोटल अमाउंट जितनी भी होगी उसमें से फिफ्टी परसेंट डिडक्ट करो। अगर आप उन्होंने बोला ट्वेंटी फाइव परसेंट तो वो क्या है ट्वेंटी फाइव परसेंट आपकी स्कॉलरशिप है क्या आप डिडक्ट करके वो क्या है जब आप ऑफर लेटर अप्लाई करोगे उसमें मेंशन किया होता है आपकी जितनी भी स्कॉलरशिप है टेन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट जितनी भी आपकी स्कॉलरशिप होगी। आप अप्लाई करने से पहले देखना चाहते हैं कितनी स्कॉलरशिप है तो आप जिस भी यूनि में इंटरेस्टेड हैं तो आप उसको गूगल कीजिए और वहाँ पे मेंशन कीजिए इंटरनेशनल स्टूडेंट, तो उसमें आपको डिटेल शो करेगी क्या कोर्स है, क्या उसका स्ट्रक्चर है, कौन से इंटेक्स अवेलेबल हैं, क्या फ़ी क्राइटेरिया है और कितना स्कॉलरशिप है। तो आप क्या उसके भी आप एक जाके अप्लाई कर सकते हैं जहाँ पे भी आप जाना चाहें, जौन से स्टेट में, जिस भी यूनिवर्सिटी में, तो आप उसको गूगल करें और वहाँ से चेक करें। मेक श्योर अप्लाई करने से पहले एक जो चीज़ है जो क्लियर कर लें कि यूनिवर्सिटी है वो क्या है, nursing रजिस्ट्रेशन है क्या, nursing रजिस्टर्ड होनी चाहिए विद एफरा। अगर एफरा के साथ वो लीडिंग विद आर एन है तभी आपको क्या है nursing का लाइसेंस मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा, अदरवाइज़ आपको नहीं मिलेगा। तो काफ़ी universities ऐसी भी हैं जो क्या है Bachelor of Nursing provide करवाती हैं बट वो रजिस्टर्ड नहीं है विद एफरा, तो आपको उसके बाद और वे सर्च करना पड़ेगा लाइसेंस लेने के लिए। तो प्लीज़ मेक श्योर चेक ज़रूर कर लेना कि वो लीडिंग टू आर एन है या नहीं है। देन उसके बाद मैं बात करूँ तो nursing जब भी आप करते हो तो आप फर्स्ट ईयर क्या है, फर्स्ट ईयर से आपकी फर्स्ट सेमेस्टर से आपकी क्लिनिकल प्लेसमेंट्स होती हैं। आपको क्या है हॉस्पिटल में, एज केयर में, जहाँ पे भी इनकी हेल्थ केयर सेटिंग है वहाँ पे आपको भेजते हैं ये ट्रेंड करने के लिए। वह भी आपको एज ए नर्स ट्रेंड करने के लिए आप स्टूडेंट नर्स क्या है काम करते हो वहाँ पे, तो वहाँ पे आपको क्या है जाना होता है। तो उसके बाद मैं बात करूँ universities की, तो यहाँ पे काफ़ी सारी universities हैं, जिस भी स्टेट में आप जाना चाहें वहाँ पे पहले इतना नहीं था बट अभी कोई भी स्टेट में आप चूज़ करें तो वहाँ पे काफ़ी सारी universities हैं जो कि Bachelor of Nursing कोर्स है जो प्रोवाइड करवाती है इंटरनेशनल स्टूडेंट को। और एक चीज़ और कि काफ़ी ऐसी universities हैं जो कि ये कोर्स है वो ऑनलाइन अप्लाई मतलब ऑनलाइन क्या है प्रोवाइड करवा रही है international students को। तो अगर आप ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हैं तो आपके लिए क्या है एक ऑप्शन अवेलेबल है, तो वो आपको ऑनलाइन करवाएंगे जितनी भी आपकी स्टडी होगी थ्री ईयर की। और अगर आप ऑन कैंपस करना चाहते हैं तो maybe from next Feb twenty twenty three almost जो universities हैं उनका क्या है ऑन कैंपस वो स्टडी है अवेलेबल होगी। तो मैंने क्या है एफरा की साइट से काफ़ी universities की लिस्ट आउट किया है, काफ़ी यूनिवर्सिटी की लिस्ट निकाली है जो कि मैं आपको बताता हूँ स्टेट वाइज कौन सी यूनिवर्सिटी किस स्टेट में है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वहाँ पे जाके क्या अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी सारी universities हैं, मैंने लिस्ट आउट किया तो मैं आपको देख के बताऊँगा, वैसे मुझे याद नहीं है बिकॉज काफ़ी universities हैं। जो मैं आपको जितनी भी अभी यूनिवर्सिटी है वो मैं बताऊंगा वो सारी क्या AHPRA leading to R N है, मतलब जब भी आप उनको कंप्लीट करोगे तो आपको क्या है एज ए नर्स जो आपको लाइसेंस मिलेगा और आप एलिजिबल हो यहाँ पे australia में एज ए नर्स जॉब करने के लिए। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। जो आपकी फर्स्ट यूनी है वो है ऑस्ट्रेलियन कैथोलिक यूनिवर्सिटी, जो कि जिसके कैंपस है ब्रिस्बेन में भी है, melbourne में भी है और सिडनी में भी है। Then next one is Central Queensland University, इसमें भी Bachelor of Nursing अवेलेबल है जो कि क्वींसलैंड में जिसका कैंपस अवेलेबल है। And then next one in Sydney it's Charles Darwin University, जो कि काफ़ी फेमस यूनी है nursing के लिए। चार्ल्स डार्विन इन सिडनी, अगर आप सिडनी जाना चाहते हैं तो चार्ल्स डार्विन में अप्लाई कर सकते हैं। इसका वीज़ा जो रेट है काफ़ी सक्सेस है। And next one is Curtin University. Curtin जो है पर्थ में उसका कैंपस है। अगर पर्थ में आप Bachelor of Nursing करना चाहते हैं तो कर्टिन यूनिवर्सिटी में आप क्या है अप्लाई कर सकते हैं। Next one is Deakin University, जिसका कैंपस है मेलबोर्न में। अगर आप मेलबर्न में स्टडी करना चाहते हैं as a bachelor of nursing, as a nurse, तो आप क्या है डीकन यूनिवर्सिटी में जाके अप्लाई कर सकते हैं। And next one is Edith Cowan University and next one is Federation University, जो कि विक्टोरिया में है, मेलबोर्न में। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका कैंपस है वो अवेलेबल है। एंड नेक्स्ट वन, अगर आप एडिलेड में जाना चाहते हैं तो वहाँ पे आपके लिए फ्लिंडर्स यूनिवर्सिटी है जो कि अवेलेबल है। उसमें bachelor of nursing international students के लिए अवेलेबल है, तो आप उसमें जाके अप्लाई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं उसकी साइट पे जाके। एंड अगर आप गोल्ड कोस्ट में स्टडी करना चाहते हैं तो आपके लिए ग्रिफिथ यूनी है, वहाँ पे ग्रिफिथ यूनिवर्सिटी है जो कि Bachelor of Nursing students को प्रोवाइड करवाती है। And next one is James Cook University, जिसका कैंपस है वो क्या है क्वींसलैंड में है। And next one is La Trobe University, जिस जो कि काफ़ी फेमस है international students के लिए और इसका भी वीज़ा रेशो है वो काफ़ी अच्छा है, जो कि मेलबोर्न में उसका कैंपस है, तो आप क्या है उसमें जाके अप्लाई कर सकते हैं। And the next one is Murdoch Uni, उसमें भी Bachelor of Nursing available है, उसमें आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। And next one is Q U T, Queensland University of Technology, जो कि ब्रिस्बेन में जिसका अपना कैंपस है वो लोकेटेड है। और ये यूनिवर्सिटी है जो मुझे पता है जो नॉन बैकग्राउंड students को भी nursing प्रोवाइड करवाती है, चाहे आप Bachelor of Nursing करो चाहे आप Masters of Nursing करो। Then next one is R M I T University Melbourne, जिसका वीज़ा रेशो बहुत अच्छा है, हाई सक्सेस है, लेवल वन की यूनिवर्सिटी। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं मेलबर्न में तो आप आर एम आई टी में अप्लाई कर सकते हैं। Then next one is Southern Cross University. Southern Cross University का कैंपस है न्यू साउथ वेल और गोल्ड कोस्ट, इसके दो कैंपस हैं, जहाँ पे भी आपको अच्छा लगे आप वहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। And then next one is Swinburne University. Swinburne University है वो विक्टोरिया में है, मेलबोर्न में, इसका भी काफ़ी अच्छा रेशियो है अगर आप Bachelor of Nursing करना चाहते हैं तो। एंड the next university है वो ब्रिस्बेन में है, द यूनिवर्सिटी ऑफ क्वींसलैंड, उसमें भी Bachelor of Nursing अवेलेबल है। जो मैं ये universities बता रहा हूँ ये ओवरऑल द Australia सभी स्टेट्स में, सभी स्टेट्स के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं, तो आप क्या है जो भी आपको जिस स्टेट में जाना है उसके भी यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। एंड टोरेंस यूनिवर्सिटी, ये एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जो काफ़ी चीप यूनिवर्सिटी है in comparison to other universities, और इसके कैंपस हैं वो ओवरऑल Australia में है। कोई भी सिटी में आप जाओगे वहाँ पे ऑलमोस्ट इसके कैंपस मिलेंगे, like Sydney, Brisbane, Melbourne, Adelaide, तो इसके कैंपस है वो आपको मिलेंगे Torrens University in Australia. And next one is University of Adelaide, अगर आप एडिलेड में अप्लाई करना चाहते हो। And next one is University of Canberra, जिसका कैंपस है सिडनी एंड कैनबरा, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं कैनबरा में तो। And next one is University of South Australia, जो कि साउथ australia में है, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। Then next one is University of Southern Queensland, ये है क्वींसलैंड में अवेलेबल है, इसका जो कैंपस है, तो आप अगर अपना अप्लाई करना चाहते हैं तो। और तस्मानिया में अगर अप्लाई करना चाहते हैं होबार्ट में, तो वहाँ पे एक यूनिवर्सिटी है यूनिवर्सिटी ऑफ तस्मानिया, वहाँ पे Bachelor of Nursing अवेलेबल है, तो आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। And next one is University of Wollongong, जो कि न्यू साउथ वेल में है और जिसका सिडनी कैंपस है, तो आप उसमें जाके अप्लाई कर सकते हैं। And next one is Victoria University, जो कि मेलबोर्न में जिसका कैंपस है, तो उसमें जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। जो मैंने आपको ये काफ़ी जो universities बताई हैं, मैंने ये लिस्ट आउट किया था एफरा की साइट से, जो कि registered to leading to R N है। इन जब भी यहाँ से आप कंप्लीट करोगे तो आपको क्या है एज ए नर्स है वो लाइसेंस मिलेगा। मैं इनको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा सभी universities की, आप जिसमें भी स्टेट वाइज आप देख लेना, जो भी आपको अच्छी लगती है आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। और अगर मैं बात करूँ कुछ लाइक टॉप universities की, तो आप मोनाश यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर सकते हो, यूनिवर्सिटी ऑफ एडिलेड सेलेक्ट कर सकते हो, and the University of Sydney आप अप्लाई कर सकते हो, डिक्कन यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकते हो, and the University of Melbourne में आप अप्लाई कर सकते हो, आर एम आई टी में आप अप्लाई कर सकते हो। ये क्या टॉप लेवल की universities हैं, लेवल वन की universities हैं, जिनका कि वीज़ा सक्सेस रेट है वो बहुत हाई है। लेवल वन की है, थोड़ा इनका फ़ी क्राइटेरिया है वो थोड़ा हाई है, बट इनका वीज़ा सक्सेस रेट भी बहुत अच्छा है। और उसके बाद मैं बात करूँ तो काफ़ी स्टूडेंट का क्वेश्चन होता है इनटेक्स, लेकिन सभी universities में फेब और जुलाई इंटेक अवेलेबल नहीं है। मोस्ट ऑफ universities ऐसी हैं जो कि फेब इंटेक प्रोवाइड करवा रही हैं, उनमें जुलाई इंटेक नहीं है। तो उस चीज़ को ध्यान में ज़रूर रख लेना, आप गूगल कर लेना तो उस पर वो मेंशन होगा अगर उसमें जुलाई इंटेक अवेलेबल होगा तो। और उसके बाद एक और जो स्टूडेंट का कंसर्न होता है वो होता है रीजनल या सिटी। तो मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर दूं कि Bachelor of Nursing अगर आप चूज़ कर रहे हो तो वो आप पे डिपेंड करता है। दोनों ही पॉजिटिव भी हैं, दोनों नेगेटिव भी हैं, बेनिफिट्स भी होंगे तो उसके ड्रॉबैक्स भी होंगे। अगर आप रीजनल एरिया में स्टडी कर रहे हो, वहाँ पे आप Bachelor of Nursing चूज़ करते हो, तो आपको ये बेनिफिट है कि आपको Bachelor of Nursing regional area से स्टडी करने जब आप कंप्लीट करोगे तो आपको क्या है पाँच पॉइंट एक्स्ट्रा मिलते हैं जो कि आपको पीआर में हेल्प करते हैं। मेन आपको पाँच पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाते हैं जो कि अगर आप स्टडी करोगे सिटी में कोई भी यूनिवर्सिटी में जो आपको नहीं मिलते। बट इसके ड्रॉबैक भी हैं। अगर आप सिटी में कहीं से कर रहे हो, यूनि सेलेक्ट किया तो वहाँ पे आपको क्या है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं।
जॉब अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी हैं, वहाँ पे आप जॉब कर सकते हो, तो वहाँ से क्या आपको हेल्प हो जाती है, अपना फ़ी काफ़ी होता है nursing का, तो आप इजीली अर्न कर सकते हो। रीजनल एरियाज़ में इतनी वर्क अपॉर्चुनिटी नहीं होती, तो आपके लिए थोड़ी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कम होती है। तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आप पीआर से पर्पज़ से देख रहे हैं, आपके फाइनेंशियल अच्छे हैं तो आप क्या है रीजनल में जाइए, रीजनल सेलेक्ट कीजिए। और अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे जॉब भी अच्छे से मिल जाए तो आप सिटी में अप्लाई कर सकते हैं। देखिए ये नहीं है कि अगर आप विक्टोरिया से करोगे तो आपको पीआर नहीं मिलेगी, अगर आप ब्रिस्बेन से करोगे तो पीआर नहीं मिलेगी, सिडनी से करोगे तो पीआर नहीं मिलेगी। मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ओवरऑल australia में जहां से भी आप nursing करोगे आपको पीआर हंड्रेड परसेंट मिलेगी। इवन अभी जो इनका नॉमिनेशन हुआ था पीछे, तो इनका जो स्टेट नॉमिनेशन हुआ था, सॉरी स्टेट नॉमिनेशन हुआ था, तो विक्टोरिया ने सबसे ज़्यादा जो सीट्स हैं nursing की निकाली थी। तो और लोग ये बोल देते हैं कि मेलबर्न में नर्सेज हैं वो पीआर नहीं होती। ओवरऑल australia में पीआर होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपके जो पॉइंट्स हैं वो कंप्लीट होना चाहिए तो आपको पीआर है क्या वो हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी, तो ऐसा कुछ नहीं है। और इसके रिलेटेड आपको अगर कोई भी query हो nursing के रिगार्डिंग तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, आप कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं। hopefully ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please keep supporting me, like and subscribe my channel. Thank you so much.